गुड मॉर्निंग बच्चों, ग्लो ऑफ physics में आप सबका स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज का भी जो है टॉपिक इस प्रकार का है जो कि हमें व्यवहार में हमेशा दिखाई देता है। बच्चों, प्रश्न आता है बच्चों, बादलों का रंग सफेद क्यों होता है? Why clouds appear white. ठीक है बच्चों, why clouds appear white. ठीक है बच्चों, इससे पहली वीडियो हमने आपको बताई थी बच्चों कि आकाश का रंग नीला क्यों दिखाई देता है बच्चों, तो वहां पर मैंने आपको समझा दिया था बच्चों। ठीक है बच्चों, अब बच्चों सबसे पहले आपको जानना है कि बादल, जो बादल होता है बच्चों, क्लाउड होता है, ये जो बादल होता है बच्चों, ये जो है क्या होता है बच्चों, जल की छोटी छोटी बूंदें। ठीक है बच्चों, जल की, जल की छोटी छोटी बूंदें, जल की छोटी छोटी जो बूंदें होती हैं या बूंदों को मिलकर बनता है बच्चों। ठीक है बच्चों, किससे बनेगा बच्चों? जल की छोटी छोटी बूंदों के एकत्रित होने से, एकत्रित होने से बनता है। ठीक है बच्चों, कैसे बनेगा बच्चों बादल, कैसे बनेगा बच्चों? जल की जो है छोटी छोटी जो बूंदें हैं वो एकत्रित हो जाती हैं बच्चों। ये देखिए, ये जल की छोटी छोटी बूंदें हैं, ये क्या हो जाएंगी बच्चों, ये क्या हो जाएंगी, एकत्रित हो जाएंगी बच्चों। ये देखिए, इस प्रकार से छोटी छोटी बूंदें जो हैं एकत्रित हो जाएंगी और ये किसका निर्माण कर देंगी बच्चों, ये किसका निर्माण कर देंगी, ये कर देंगी बच्चों बादल का निर्माण। ये क्या है बच्चों, ये क्या है बच्चों, जल की बूंद, जल की बूंद है बच्चों। ठीक है बच्चों, ड्रॉ। ये देखिए बच्चों, तो बच्चों बादल जो है जल की छोटी छोटी बूंद है। अब बच्चों एक चीज हमको आपको बताना है बच्चों, जो श्वेत प्रकाश, पहली वीडियो में भी आपको बताया था बच्चों, श्वेत प्रकाश, जो श्वेत प्रकाश है, व्हाइट लाइट है जो, ठीक है बच्चों, जो व्हाइट लाइट है बच्चों, तो प्यारे बच्चों ये व्हाइट लाइट जो है एक रंग नहीं है, एक रंग नहीं है इसमें, ठीक है बच्चों, ये जो है मिश्रण है बच्चों, ठीक है बच्चों, छह रंगों का मिश्रण है, V I B G Y O R, ठीक है बच्चों। क्रमशः बैंगनी से शुरू होता है, दृश्य प्रकाश भी कहते हैं इसको, बैंगनी से और लाल रंग तक एक छोटी पट्टी होती है बच्चों, सात रंगों की एक छोटी पट्टी होती है जिसको विजिबल लाइट कहते हैं बच्चों, इसको कहते हैं दृश्य प्रकाश। क्या कहते हैं बच्चों? दृश्य प्रकाश, इसको विजिबल लाइट, विजिबल लाइट इसको हम कहते हैं बच्चों। तो प्यारे बच्चों यहाँ पर इसका तरंगदैर्ध्य परास कितना होता है, मैं केवल आपको भी का देखो बच्चों, लगभग जो है चार हजार एंगस्ट्रॉम, चार हजार एंगस्ट्रॉम से बीच के आपको नहीं बताएंगे, आपको केवल लाल का मैं बता रहा हूं, तो माध्य आपको आ ही जाएगा बच्चों। लाल का जो तरंगदैर्ध्य है बच्चों वो है बच्चों अठहत्तर सौ, सेवन थाउजेंड एट हंड्रेड एंगस्ट्रॉम, इसके बीच में है बच्चों, ठीक है बच्चों। अब जो है लगभग लगभग जो है आप ये बताइए कि माध्य तरंगदैर्ध्य लगभग बीच का कितना होगा बच्चों, माध्य तरंगदैर्ध्य, माध्य तरंग दैर्ध्य, ठीक है बच्चों। तो माध्य तरंग दैर्ध्य जो है लगभग लगभग हम पांच हजार एंगस्ट्रॉम को मानते हैं बच्चों, ठीक है बच्चों, पांच हजार एंगस्ट्रॉम तक होता है बच्चों। अब क्या होता बच्चों, यहां पर जो है जो, जो बूंद है, ठीक है बच्चों, यहां पर जो है जो जल की बूंद है, ध्यान से देखिए, ध्यान से देखिए, मैं थोड़ा ऊपर कर दूं बच्चों। यहां पर बच्चों ये जल की बूंद है, क्या है बच्चों? जल की बूंद। अब इस जल की बूंद का जो आकार होता है बच्चों, इसका जो आकार होता है वो भी लगभग पांच हजार एंगस्ट्रॉम के बराबर होता है। जितना माध्य तरंगदैर्ध्य है श्वेत प्रकाश का, उतना इसका आकार होता है बच्चों। अब क्या होता है, जब जो है प्रकाश इस पे गिरता है तो क्या होता है बच्चों, ये सभी रंगों का प्रकीर्णन समान रूप से करता है, ठीक है, क्या करता बच्चों? सभी रंग, सात के सात रंगों को एक ही तीव्रता से प्रकीर्णित करता है। अब आकाश का रंग नीला क्यों दिखाई दिया? क्योंकि वहां पर जो है बैंगनी और नीला प्रकाश ही प्रकीर्णित हुआ, तो हमारी आंख में वही प्रकाश आया। अब यहां पर क्या होता है बच्चों, ये बूंद क्या करती है, ये बूंद क्या करती है, मैं थोड़ा लिख दूं बच्चों। हाँ, ये बूंद जो है सभी को, ये जो बादल हैं, तो बादल की बूंद का आकार ही हो गया। तो बादल जो है बच्चों, बादल यहां पर लिख रहा हूं, बादल सभी तरंग दैर्ध्यों को, सभी तरंग दैर्ध्यों का समान रूप से, समान रूप से प्रकीर्णित करता है। क्या करता बच्चों? समान रूप से प्रकीर्णित स्कैटर्ड करता है बच्चों। ठीक है बच्चों, अब जो है समान रूप से प्रकीर्णित कर दिया बच्चों। अब मैं यहां पर बताता हूं बच्चों, ये देखिए बच्चों, थोड़ा सा आपको ध्यान देना पड़ेगा बच्चों। मान लीजिए बच्चों ये बादल है, ये क्या है? बादल है। किससे बना है ये? जल की छोटी छोटी बूंदों से बना है, जिसका आकार जो है प्रकाश के माध्य तरंग दैर्ध्य के बराबर पांच हजार एंगस्ट्रॉम के बराबर है। अब जो है बच्चों, जो प्रकाश आ रहा है श्वेत प्रकाश, इसमें कितने कलर हैं बच्चों? V I B G Y O R, सात रंग हैं बच्चों इसमें। इसने जो है क्या कर दिया, ये देखो बच्चों, जो हमारी आंख है, ये देखो बच्चों, ध्यान दो है बच्चों, ये जो हमारी आंख है इसमें ये क्या कर रहा है, इन सब को समान रूप से फैला रहा है, समान रूप से फैला रहा है बच्चों। क्यों? ठीक है बच्चों, सभी रंगों को एक जैसा फैलाएगा, न तो किसी को कम और न तो किसी को ज्यादा। ठीक है बच्चों, तो ये सात के सात रंग V I B G Y O R, ये देखो सात के सात रंग, इसको क्या कहेंगे? श्वेत प्रकाश, श्वेत प्रकाश। तो अब बच्चों हमारे आंख में कैसा प्रकाश आया, कैसा प्रकाश आया? श्वेत प्रकाश। तो बादल क्या दिखाई देंगे बच्चों? बादल क्या दिखाई देंगे बच्चों आपको? श्वेत दिखाई देंगे बच्चों। ठीक है बच्चों, तो क्लियर हो गया कि हमें जो है बादल श्वेत क्यों दिखाई देते हैं बच्चों, क्योंकि बादल जो है प्रकाश के जो सात रंग हैं उनका जब प्रकीर्णन करेंगे तो उनकी सबकी तीव्रता, ये देखो बच्चों यहां पर मैंने आपको क्या फॉर्मूला बताया था बच्चों, जो फैलने वाला प्रकाश है, फैल प्रकीर्णित प्रकाश है, उसकी तीव्रता प्रकाश के तरंगदैर्ध्य के चतुर्थ घात के व्युत्क्रमानुपाती हो रहा है बच्चों। अब यहाँ पर प्रकाश, यहाँ पर बादल क्या कर रहा है, जो कि जो है छोटी छोटी जल की बूंदों का मिश्रण है, वो सभी प्रकाश को क्या कर रहा है, एक ही तीव्रता से क्या कर रहा है बच्चों। यद्यपि जो है बच्चों उनका तरंगदैर्ध्य तो अलग अलग है बच्चों, लेकिन वो ये आई जो है सब के लिए क्या हो रहा है, समान हो रहा है। सभी प्रकाश को के सात रंगों को समान रूप से क्या कर रहा है बच्चों, फैला रहा है। ये उसका कारण इसलिए है क्योंकि जो है जो प्रकाश का माध्य रंग है, जो माध्य तरंगदैर्ध्य है वो 5000 एंगस्ट्रॉम है, और जल की बूंदों का आकार भी जो है बच्चों, ठीक है बच्चों, ये भी क्या है बच्चों, लगभग 5000 एंगस्ट्रॉम है। तो वो सबको क्या करेगा, समान रूप से परिकिरणित करेगा, फैलाएगा। तो सात के सात रंग जो है हमारी आंख में आएंगे और हमको ये बादल क्या दिखाई देगा बच्चों, श्वेत दिखाई देगा बच्चों। तो प्यारे बच्चों, आशा करता हूं कि आपको ये आ गया होगा कि बादल हमको श्वेत क्यों दिखाई देते हैं बच्चों। ठीक है बच्चों, श्वेत क्यों दिखाई देते हैं बच्चों। ठीक है बच्चों, तो अगला जो है वीडियो बनने वाली है कि सिग्नल, खतरे का सिग्नल लाल क्यों होता है बच्चों। तो आप चैनल पर बने रहें और प्रतीक्षा करें अगली वीडियो तक। तब से आपसे विदा लेता हूं बच्चों। आप अपना ख्याल रखें और चैनल पर बने रहने के लिए एक बार आपका पुनः बहुत बहुत धन्यवाद।